जय हिंद। आपके अपने चैनल New study 24 के brahmastra series में आज हम पोषण और मानव रोग के बारे में बताएंगे और बताएंगे कि BPSC दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है। सबसे पहले आप brahmastra series का प्लान समझिए। पहला वीडियो जो प्रोवाइड करवाते हैं वो गाइड वीडियो, इसके बाद सेकेंड वीडियो टेस्ट वीडियो और लास्ट में एक्सप्लेनेशन वीडियो। मतलब एवरी डे आपको तीन वीडियो प्रोवाइड करवाते हैं। और BPSC 67वीं यदि पास करना है तो आपको तीनों वीडियो जरूर देखना चाहिए कि आपको तीनों वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देर ना करते हुए टॉपिक को प्रारंभ करते हैं। आपको पोषण में क्या सब पढ़ना है, सबसे पहले पोषण का प्रकार देख लीजिए। पोषण कितने प्रकार का होता है? पोषण तीन प्रकार का होता है। पहला एनर्जी फूड, मतलब एनर्जी भोजन, मतलब जिससे ऊर्जा मिले। सेकेंड ये होता है बॉडी बिल्डिंग, मतलब जिससे शरीर का विकास हो सके। और तीसरा होता है प्रोटेक्टिव फूड, मतलब रोग निरोधी क्षमता बढ़े। तो भोजन तीन प्रकार के होते हैं। अब कौन से भोजन होता है जो आपको ऊर्जा देता है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा हो, वो आपको ऊर्जा प्रदान करेंगे। जिसमें प्रोटीन की मात्रा सबसे ज़्यादा हो वो आपको बॉडी बिल्डिंग, शरीर के निर्माण में ज़्यादा फायदा करे, फायदा करेंगे। जैसे कि दाल सब, ये सब क्या होता है शरीर निर्माण में। और प्रोटेक्टिव फूड जो होते हैं वो फ्रूट्स होते हैं, जितने भी फ्रूट्स का ग्रुप आते हैं वो प्रोटेक्टिव फूड होते हैं, वो आपको अधिक से अधिक संरक्षण करेंगे दूसरे रोग से लड़ने के लिए। जैसे अभी कोरोना महामारी आया तो कोरोना महामारी में सबसे ज़्यादा जो आपको संरक्षण होना चाहिए वो विटामिन सी से होता है। तो और विटामिन सी क्या होगा, जैसे नींबू हो गया, जो भी खट्टा वाला फल है उससे आपको क्या मिलेगा, पोषण मिलेगा, जिससे कि आपको कोरोना से लड़ने में ज़्यादा सुविधा मिलेगा। ये तो आप समझ गए। अब ये समझ लीजिए कि इसमें कौन कौन से होता है भोजन, जैसे फूड हम लिए खाना खाए तो क्या सब मिलता है। यदि आप खाना खाते हैं तो आपको खाना में ये सब चीज़ होना चाहिए, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, जल, खनिज लवण, ये सब चीज़ आपको होना चाहिए। यदि आप ये चीज़ रेगुलरली नहीं ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपका शरीर का पूर्ण विकास नहीं होगा। पूर्ण विकास के लिए ये एक कंप्लीट भोजन होना चाहिए। ये आप देख लीजिएगा कि सब में क्या-क्या होता है। अब ये देख लीजिएगा कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट कहाँ से मिलता है और कार्बोहाइड्रेट का जो ग्रुप है, तीन ग्रुप है, वो तीनों ग्रुप आप देख लीजिए, उसको याद कर लीजिएगा। फिर इसके बाद प्रोटीन, प्रोटीन जो देखिएगा, प्रो, प्रोटीन का क्या काम है, शरीर निर्माण में कितना परसेंट योगदान है, ये देख लीजिएगा। इसके बाद आप वसा, वसा का क्या काम है और वसा शरीर निर्माण, एक शरीर निर्माण में कितना परसेंट काम करता है, ये सब इसका पूरा उपयोग जो है वो आप देख लीजिएगा कि एक मानव के लिए इसका क्या-क्या उपयोग है, आप उस उपयोग को देख लीजिएगा। इसके साथ ही आपको और क्या पढ़ना है, जैसे कि अब कौन से पोषक तत्व शरीर में कितना परसेंट है, जैसे जल पैंसठ से सत्तर परसेंट, प्रोटीन ये आपको पंद्रह परसेंट। आप कमेंट करके बताइए कि स्त्री और पुरुष में कितना परसेंट और कितना परसेंट वसा पाया जाता है। इसके साथ ही आप खनिज लवण कितना परसेंट पाया जाता है, मैग्नीशियम कितना पाया जाता है, ये सब एक ग्रुप है, आप इसको क्या कीजिए, पढ़ लीजिए। इसके साथ ही अब थोड़ा ऑक्सीजन वाले भी ग्रुप देख लीजिएगा, क्योंकि कि कितना परसेंट ऑक्सीजन शरीर में होता है, कितना परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड, कितना परसेंट हाइड्रोजन, कितना परसेंट नाइट्रोजन, इसका भी परसेंट याद कर लीजिएगा। तो ये जो आप कंप्लीट देखें, ये तो आपको पोषण हो गया है। इसके बाद जो आपको आगे देखना है वो देखना है मानव रोग। मानव रोग में अब मानव रोग कितने प्रकार का होता है, तो सबसे पहले टाइप देख लीजिए। टाइप कितने प्रकार के, दो प्रकार के, संक्रमित और असंक्रमित। मतलब संक्रमित रोग क्योंकि एक दूसरे से फैलने वाले रोग संक्रमित रोग होते हैं, जो एक दूसरे से नहीं फैले वो असंक्रमित होते, होते हैं। जैसे कि कोरोना महामारी, कोरोना जो है क्या है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, आसान है। फिर इसके अलावा भी बहुत सारे हैं, जैसे सर्दी खांसी जुकाम, ये सब जो होता है वो एक दूसरे में फैलता है, तो संक्रमित हो गया। जो एक दूसरे में नहीं फैले असंक्रमित, तो रोग का टाइप आप याद कर लीजिएगा। अब देखिएगा कि कौन से रोग किसके कारण होता है। प्रोटोजोआ के कारण कौन-कौन से रोग होते हैं, कवक के कारण कौन-कौन से रोग होता है, जीवाणु के कारण कौन-कौन से रोग होता है और विषाणु के कारण कौन-कौन से रोग होता है, ये इसका पूरा टाइप देख लीजिएगा। और टाइप देखने के बाद इसके बाद आप ये भी देखिएगा विटामिन, विटामिन कितने प्रकार का होता है, तो विटामिन जो है vitamin A, B, C, D, E और के, ये इतना विटामिन का ग्रुप होता है। सबसे पहले आप ये भी देख लीजिएगा कि विटा-, कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है और कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है। तो विटामिन बी और विटामिन सी जो है वो जल में घुलनशील है, बाकी जितने भी विटामिन है सब वो वसा में घुलनशील है। तो अब कौन कौन से विटामिन बच गए, vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, ये किस में घुलनशील है, वसा में। तो ये समझ गए। अब ये देख लीजिएगा विटामिन कौन से विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, विटामिन बी, विटामिन यदि बी देखिएगा तो विटामिन बी का पूरा ग्रुप देख लीजिएगा, vitamin B one, B four, B six, B twelve, वो सब जितना भी ग्रुप है आप सभी ग्रुप को देख लीजिएगा, क्योंकि इस और सबका साइंटिफिक नेम, जितने भी विटामिन है सबका साइंटिफिक नेम याद कर लीजिएगा और ये भी याद कीजिएगा कौन से विटामिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है। क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है। अब आप लास्ट में समझिए कि कित BPSC में इस टॉपिक से कितना मार्क का पूछा जाएगा। इस टॉपिक से BPSC में दो मार्क तो फिक्स है, तो आप यदि एक नोट डाउन कर रहे हैं तो आप अपने कॉपी पे दो मार्क लगा लीजिएगा, या नहीं तो आपके पास जो बुक हो उसके ऊपर में इस टॉपिक से दो मार्क लगाइए और दो मार्क लगाने के बाद इस टॉपिक को गहनतापूर्वक पढ़िए। ये फिक्स है, जो चीज़ फिक्स, क्योंकि हम biology में बताए थे कुछ टॉपिक ऐसा था जहाँ फिक्स है, कुछ टॉपिक है जो कभी पूछता है कभी नहीं पूछता है। जो टॉपिक फिक्स है उसको छोड़िए नहीं, क्योंकि आपको यदि रिजल्ट लेना है तो आपको सीरियस होकर पढ़ना पड़ेगा। नॉन सीरियस होकर तो सब पढ़ता है, सपने तो सब देखता है, लेकिन सपना पूरा उसी का होता है जो पानी से धुलता है केवल लिबाज बदलता है, जो पसीना से धुलता है वो इतिहास बदलता है। आप सोच लीजिए कि आपको इतिहास बदलना है या लिबाज बदलना है। लिबाज तो हर दिन बदलते हैं इंसान, लेकिन यदि आपको इतिहास बदलना है, आपको जवाब देना है, आपको सफल होना है, तो आपको अपनी पसीनों की मेहनत से सड़सठवीं BPSC पास करना होगा। और सड़सठवीं BPSC यदि चाहते हैं कि आप पास करें तो आपको टॉपिक वाइज हर एक चीज़ को बारीकी से समझना होगा। जब तक आप बारीकी से नहीं समझेंगे तब तक आप पास करना आसान नहीं रहेगा, क्योंकि अब आपको भी पता है कि कंपटीशन उतना आसान नहीं रहा। अब कंपटीशन में फाइट आपको उससे होने वाला है जो दो बार से चार बार से BPSC पास कर रहा है, जो यूपीएससी का तैयारी कर रहा है, तो उनसे यदि आपको उनसे फाइट करना है तो मतलब उस लेवल का तैयारी होना चाहिए ना आपका भी। और उस लेवल का तैयारी कैसे होगा? उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा, जी जान लगा के मेहनत करना पड़ेगा, रेगुलरिटी होना चाहिए, ये सब आपको एकाग्रता होना पड़ेगा। यदि आप नहीं करते हैं ऐसा तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे सब लगा है दस साल पाँच साल पढ़ रहा है, आप भी पढ़ेंगे दस पाँच साल। नहीं आपको लग रहा है कि हमको पाँच दस साल पढ़ना है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, एकदम मस्त रहिए, खाते रहिए और मस्ती करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं चाहते हैं आप सड़सठवीं BPSC निकालना तो आपको अंदर ये मोटिवेशन होना चाहिए। किसी दूसरे का मोटिवेशन से इंसान कभी भी सफल नहीं हो सकता है। जब तक उसके अंदर खुद मोटिवेशन पैदा ना हो तब तक इंसान सफल नहीं हो सकता है। आप यदि सफलता चाहते हैं तो आप अपने अंदर मोटिवेट पैदा कीजिए, अपने अंदर जुनून पैदा कीजिए और अपने जुनून को जिंदा रखिए। और अपने अंदर सबसे ज़्यादा यदि पैदा करना है तो वो विश्वास पैदा कीजिए कि हमें इस साल किसी भी कंडीशन में निकालना है, मतलब निकालना है। तो चलिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।